नमस्ते दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं उन आधूनिक इंप्लांट्स के बारे में जिसका नाम है बेजल इंप्लांट्स इस इंप्लांट के द्वारा आप अपने खोए हुए दाथ सिर्फ तीन दिन के अंदर वापिस प्राप्त कर सकते हो यहाँ इंप्लांट्स दूसरों इंप्लांट्स से बहुत जादा अलग है क्योंकि इस टेक्नीक में हमें पेडों में या मसूरों में कोई कट या चीरा देने की जरूरत नहीं है और ना ही इसमें कोई टाके लगते है अब ये implants छोटे से लेकर बुजूर्गों तक सभी के मूँ में हो सकता है और उन लोगों में भी हो सकता है जिनकी हड़िया बहुत ज़ादा कमजोर हो गई हो तो ये implants कैसे किये जाते है सबसे पहले जब patient हमारे क्लिनिक में आता है तो उसका विस्तार में check-up होता है जब patient treatment के लिए ready हो जाता है तो पहले दिन एक बहुत ही छोटे पतले साधन के द्वारा हम इन implants को सीधे हड़ी के अंदर डालते है और जैसे कि आपको पता है इसमें कोही cut नहीं रहता तो खून भी बहुत ही कम निकलता है इस टेकनीक से सूजन भी नहीं आती और दर्द भी ना के बराबर होता है अब दूसरे दिन metal trial आता है जिसको मुँ में डालके उसकी fitting check की जाती है यह metal trial वापस laboratory में जाता है जहां पे दात लगाये जाते है और तीसरे दिन final दात हमें मिल जाते है अब इन final दातों को हम patient के मुँ में डालके check करते है एक बार patient और doctor इससे सहमत है तो उसे एक cement द्वारा finally fit कर दिया जाता है तो बेजल implant टेकनीक से बड़े आसानी से तीन दिन में आप अपने दात प्राप्त कर सकते है और खाना शुरू कर सकते है तो यह टेकनीक दूसरे टेकनीक जिसे open टेकनीक कहते है उससे बहुत जादा अलग है क्योंकि उसमें कट दिया जाता है टाके दिये जाते है अगर आपकी हड़ी कमजोर है तो नकली हड़ी भी डाली जाते है और तीन से छे मैने तक लंबा समय रुखना पड़ता है जिसके बाद आपको अपने दात मिलते है तो दुनिया भर से लोग आते है इस आधुनिक टेकनीक से अपने इंप्लांस के तो अगर आपकी हो जिसके दात खोचुके है तो स्विस बेजल इंप्लांस के बारे में जरूर जानिए थैंक यू